नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
भारत और चीन की बारहवें दौर की बैठक। भारत चीन कोर कमांडर स्तर की बैठक का बारहवां दौर सोमवार को भारत की ओर से चुशूल मोल्दो सीमा मिलन स्थल पर आयोजित किया गया। दोनों देशों ने सोमवार को कहा कि एक व्यापक संघर्ष पर चिंताओं के बीच भारत और चीन अपनी विवादित सीमा पर तनाव कम करने के उद्देश्य से बातचीत जारी रखेंगे। दोनों आर्थिक दिग्गजों के सैनिकों का विवादित क्षेत्र में सामना करना जारी है। भारतीय और चीनी सेना के एक संयुक्त बयान के अनुसार दोनों पक्षों के बीच स्पष्ट और गहन विचार का आदान प्रदान हुआ और तेजी से मतभेदों को हल करने के लिए सहमत हुई। छात्रों ने जैक कार्यालय के गेट का तोड़ा ताला। सोमवार को इंटरमीडिएट की परीक्षा में गड़बड़ी की शिकायत लेकर पहुँचे छात्रों ने जैक कार्यालय के सामने जमकर हंगामा किया। छात्र छात्राएँ मेन गेट का ताला तोड़कर कार्यालय परिसर में धरना पर बैठ गए। छात्रों ने कहा कि दसवीं और बारहवीं के परीक्षा परिणामों में कॉलेज और जैक की गलती के कारण त्रुटिपूर्ण रिजल्ट जारी हो गया है। इसकी शिकायत लेकर जाने पर कॉलेज और जैक प्रशासन सुनने को तैयार नहीं है। बता दें, शनिवार को भी छात्र जैक कार्यालय पहुँचे थे, परंतु उनकी शिकायत दूर नहीं हो पाई। सोमवार को सभी छात्र छात्राएँ अपनी मांग को लेकर जैक कार्यालय पहुँचे थे, परंतु उन्हें सुरक्षा कर्मियों ने गेट पर ही रोक दिया था। झारखंड के तीन हजार अप्रशिक्षित पारा शिक्षकों के लिए खुशखबरी। झारखंड में सर्व शिक्षा अभियान के तहत नियुक्त लगभग तीन हजार अप्रशिक्षित पारा शिक्षकों को दो साल से मानदेय नहीं मिल रहा था। अब उन्हें मानदेय का भुगतान किया जाएगा। इतना ही नहीं, इनका बकाया मानदेय का भी भुगतान होगा। बता दें, झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद ने विधि परामर्श के बाद यह निर्णय लिया है। झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद ने अप्रशिक्षित पारा शिक्षकों को इस साल अप्रैल से जुलाई माह तक के लिए मानदेय भुगतान की प्रक्रिया शुरू कर दी है। वैक्सीन लेने वाले छात्रों को ही स्कूल में मिलेगा प्रवेश। झारखंड आपदा प्रबंधन प्राधिकार ने कक्षा नौ से बारह के छात्रों के लिए स्कूल खोलने की अनुमति दे दी है। कॉलेजों और विश्वविद्यालय को स्नातक तथा स्नातकोत्तर के अंतिम वर्ष के छात्र छात्राओं की ऑफलाइन कक्षाएँ शुरू करने की भी अनुमति मिली है। साथ ही आईटीआई, पॉलिटेक्निक कॉलेज तथा कौशल विकास केंद्र भी खुलेंगे। झारखंड आपदा प्रबंधन प्राधिकार ने कक्षाओं में शामिल होने के लिए अठारह वर्ष या इससे अधिक आयु के छात्र छात्राओं के लिए कम से कम पहली डोज का टीका अनिवार्य किया है। बता दें, राज्य में अभी तक अठारह से चौवालीस वर्ष आयु वर्ग के लगभग चौबीस प्रतिशत युवाओं को ही पहली डोज का टीका लग सका है।
हाई स्कूलों के शिक्षकों को मिलेगा प्रमोशन। झारखंड के हाई स्कूलों के शिक्षकों को प्रमोशन दिया जाएगा। इसके लिए सभी जिलों से स्नातक शिक्षकों की सेवा संपुष्टि, वेतन संरक्षण, सेवा निरंतरता, प्रवरण, वेतनमान में प्रोन्नति और सेवानिवृत्ति संबंधी रिपोर्ट उपलब्ध कराने को कहा गया है। माध्यमिक शिक्षा निदेशक हर्ष मंगला ने जिलों को 10 अगस्त तक रिपोर्ट उपलब्ध कराने का निर्देश दिया है। बता दें, जिलों को शिक्षकों की नियुक्ति का साल, शिक्षकों की कुल संख्या, बारह वर्ष की सेवा पूरी करने वाले शिक्षकों की संख्या और वरीय वेतनमान पाने वाले शिक्षकों की संख्या बतानी है। मौसम साफ होते ही अस्पताल में बढ़ी मरीजों की संख्या। सदर अस्पताल में मौसम साफ होते ही मरीजों की संख्या बढ़ गई है। बता दें, सोमवार को सदर अस्पताल में दूर दराज से अपने बच्चों को लेकर माता पिता पहुँचे थे। डॉक्टरों ने बताया कि अधिकतर मरीज वायरल इन्फेक्शन की वजह से भी बुखार, गले में खराश, खांसी और बदन दर्द जैसी समस्याओं को लेकर अस्पताल पहुँचे। सदर अस्पताल में इलाज से पहले पंजीकरण कराने के लोगों की भीड़ ओपीडी काउंटर पर दिखी। बता दें, सैकड़ों की संख्या में लोग अपना पंजीकरण कराने के लिए कतार में खड़े थे। विश्व आदिवासी दिवस पर मोटरसाइकिल रैली। विश्व आदिवासी दिवस को लेकर सोमवार को जय आदिवासी केंद्रीय परिषद की बैठक सरना भवन नगड़ा टोली में हुई। सहमति बनी कि विश्व आदिवासी दिवस के दिन शहर में भव्य मोटरसाइकिल रैली निकाली जाएगी। रैली के माध्यम से सभी महापुरुषों और वीरांगना की प्रतिमाओं पर माल्यार्पण कर उनका सम्मान किया जाएगा। बता दें, बैठक में सभी आदिवासी संगठनों ने आह्वान किया है कि इस वर्ष अंतर्राष्ट्रीय आदिवासी दिवस को अधिकार दिवस के रूप में मनाएंगे। सांसद संजय सेठ ने केंद्रीय उड़ान मंत्री से मिले। झारखंड की राजधानी रांची से दूसरे राज्यों की शहरों के लिए नियमित उड़ान भरने, राज्य के किसानों के लिए कृषि उड़ान योजना शुरू करने, बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर यात्री सुविधा के विस्तार और नई उड़ान शुरू किए जाने को लेकर केंद्रीय नागरिक उड़ान मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया से रांची सांसद संजय सेठ ने मुलाकात की। उन्होंने रांची एयरपोर्ट की समस्याओं से केंद्रीय मंत्री को अवगत कराते हुए रांची सांसद ने आग्रह पत्र सौंपा। झारखंड में निजी स्कूलों को भी खोलने का आदेश। झारखंड स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव राजेश शर्मा ने निजी स्कूलों को भी कक्षा नौ से बारहवीं तक के लिए खोलने के निर्देश दिए हैं। इसे लेकर उन्होंने अलग से राज्य के सभी उपायुक्तों तथा जिला शिक्षा पदाधिकारियों को पत्र लिखा है। उन्होंने गृह, कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग द्वारा एक अगस्त को जारी आदेश के तहत स्कूलों को खोलने की कार्रवाई करने के लिए कहा है। ये स्कूल कब से खुलेंगे, इसे विभाग द्वारा तय नहीं किया गया है, इसे उपायुक्तों पर छोड़ दिया गया है। कहा गया है कि जिले के उपायुक्त ही हालात की समीक्षा कर स्कूल खोलने का आदेश जारी करेंगे।
झारखंड में तेईस नए केस मिले हैं, जो रांची से तीन, बोकारो से चार, कोडरमा से एक, देवघर से चार, लातेहार से दो, लोहरदगा से चार, साहिबगंज से तीन, पाकुड़ से दो मिले हैं। झारखंड में अड़तीस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या दो सौ उनचालीस है। भारत में तीस हज़ार उनतीस नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन लाख अंठानवे हज़ार नौ सौ दस है। गढ़वा में केसीसी लोन के नाम फर्जीवाड़ा। झारखंड के गढ़वा में केसीसी लोन के नाम पर फर्जीवाड़े का मामला सामने आया है। आरोप के घेरे में बैंक मैनेजर समेत चार कर्मी हैं। जानकारी के मुताबिक आठ लाभुकों के खाते से बीस बीस हजार रुपये की अवैध निकासी कर ली गई है। पीड़ित लाभुकों ने रीजनल मैनेजर से इस मामले में शिकायत की तो जांच में मामला सच निकला, जिसके बाद शाखा प्रबंधक समेत चारों कर्मियों को सस्पेंड कर दिया गया है। ब्लैक फंगस से मौत मामले की जांच करेगी विशेषज्ञों का कमेटी। रिम्स में ब्लैक फंगस से पीड़ित गिरिडीह के पंचबा की 45 वर्षीय उषा देवी की मौत के मामले में बरती गई लापरवाही की जांच विशेषज्ञों की कमेटी करेगी। स्वास्थ्य विभाग की ओर से इसके लिए तीन सदस्यीय कमेटी गठित की गई है। बता दें, एमजीएम जमशेदपुर के ENT HOD professor doctor Sanjay Kumar की अध्यक्षता में गठित कमेटी में निदेशक प्रमुख स्वास्थ्य के तकनीकी सलाहकार डॉक्टर राकेश दयाल और सदर अस्पताल रांची के चिकित्सा पदाधिकारी डॉक्टर अजय कुमार को शामिल किया गया है। मुख्यमंत्री प्रोत्साहन योजना का लाभ अधिक लोगों को देने का निर्देश। रांची उपायुक्त छवि रंजन की अध्यक्षता में मुख्यमंत्री प्रोत्साहन योजना से संबंधित बैठक का आयोजन सोमवार को किया गया। जूम ऐप पर आयोजित बैठक में नियोजन पदाधिकारी, जिला कौशल पदाधिकारी, राजकीय पॉलिटेक्निक के प्राचार्य एवं कौशल विकास अंतर्गत विभिन्न शिक्षण प्रदाता उपस्थित थे। बैठक में मुख्यमंत्री प्रोत्साहन योजना से संबंधित विभिन्न बिंदुओं पर चर्चा की गई। श्रम नियोजन, प्रशिक्षण एवं कौशल विकास विभाग, उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग के जिला स्तरीय पदाधिकारियों को उपायुक्त ने अधिक से अधिक संख्या में लाभार्थियों से आवेदन प्राप्त करने का निर्देश दिया। बीएड के छात्रों के लिए छात्रवृत्ति पोर्टल खुला। झारखंड राज्य के मान्यता प्राप्त बीएड महाविद्यालयों के छात्र छात्राओं के लिए छात्रवृत्ति आवेदन करने के लिए ई कल्याण पोर्टल सोमवार से चालू हो गया है। इसके साथ ही शैक्षणिक सत्र 2020-22 के लिए वर्ष 2021 में नामांकन लेने वाले छात्रों का आवेदन लेने की प्रक्रिया चालू हो गई। बता दें, आवेदन 30 सितंबर तक लिया जाएगा। मुख्यमंत्री से मिला आंदोलनकारी संघर्ष मोर्चा। झारखंड आंदोलनकारी संघर्ष मोर्चा का प्रतिनिधिमंडल सोमवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से उनके आवासीय कार्यालय में मुलाकात की। इस दौरान आंदोलनकारियों के मुद्दे पर चर्चा हुई। जल्द ही आंदोलनकारियों के मान सम्मान, पहचान, पेंशन व नियोजन के सवाल पर आंदोलनकारियों के प्रतिनिधिमंडल के साथ बैठक करने का आश्वासन मुख्यमंत्री ने दिया।
भाजपा का 120 घंटे का सत्याग्रह शुरू। पूर्व मुख्यमंत्री और भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि राज्य को लूट के साम्राज्य से बचाने के लिए सोरेन परिवार को संताल परगना से बोरियो बिस्तारा बांधकर विदा करना होगा। श्री मरांडी सोमवार को दुमका के फूलो झानो चौक पर दुमका जिला भाजपा की ओर से चलाए जा रहे सत्याग्रह को संबोधित कर रहे थे। बता दें, बिगड़ती कानून व्यवस्था और खनिज संपदाओं के लूट खसोट में विरोध में 120 घंटे के सत्याग्रह का सोमवार को चौथा दिन था। झारखंड के मंत्री सत्यानंद ने चलाया हल। झारखंड के श्रम एवं नियोजन मंत्री सत्यानंद भोक्ता सोमवार को खेतीबाड़ी में कड़ा परिश्रम करते नजर आए। बता दें, चतरा जिले में पैतृक गांव कारी पहुंचे भोक्ता ने अपने खेतों में न सिर्फ हल चलाया बल्कि घंटों डटे रहकर धान की रोपाई भी की। मंत्री ने बताया कि वह हर साल खेती करने आते हैं। अपना काम करने में कोई हीन भावना नहीं होनी चाहिए। जिन लोगों के पास भी जमीन है उन सब लोगों को खेतीबाड़ी में पसीना बहाना चाहिए। राज्यपाल से मुख्यमंत्री ने की मुलाकात। राज्यपाल रमेश बैस से मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सोमवार को राजभवन में मुलाकात की। राज्यपाल को मुख्यमंत्री ने उनके जन्मदिन के अवसर पर उपहार स्वरूप आम का पौधा भेंट कर उत्तम स्वास्थ्य एवं दीर्घायु होने की कामना भगवान से की। राज्यपाल ने मुख्यमंत्री द्वारा दिए गए शुभकामनाओं के लिए उन्हें धन्यवाद दिया। राज्य की जनता को बेहतर स्वास्थ्य सुविधा। झारखंड के अल्पसंख्यक कल्याण एवं पर्यटन मंत्री हफीजुल हुसैन ने कोरोना की संभावित तीसरी लहर के मद्देनजर एक्शन एड के तहत प्रदत्त जिले के स्वास्थ्य महकमा को 120 ऑक्सीजन कंसंट्रेटर उपलब्ध कराए जाने के मौके पर कहा कि उनका लक्ष्य राज्य की जनता को बेहतर सुविधा उपलब्ध कराना है। उन्होंने कहा कि देवघर जिले को ऑक्सीजन कंसंट्रेटर तो उपलब्ध कराया जा रहा है, किंतु वे बाबा बैद्यनाथ से प्रार्थना करेंगे कि इसके प्रयोग न हो सके। सीबीएसई ट्वेल्थ के कंपार्टमेंटल परीक्षा 16 से। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने 16 अगस्त से 15 सितंबर तक कंपार्टमेंटल परीक्षा लेने की अधिसूचना जारी कर दी है। मालूम हो कि बारहवीं के परिणाम घोषित किए जा चुके हैं। बता दें, सीबीएसई ने कहा है कि कंपार्टमेंटल श्रेणी में रखे गए छात्रों के साथ साथ छात्र अपने नंबर से संतुष्ट नहीं हैं, वे भी लिखित परीक्षा में बैठ सकते हैं। मनरेगा कार्य में न हो लापरवाही, ग्रामीणों को मिले रोजगार। झारखंड में मनरेगा के कार्यों में लापरवाही नहीं बरतने और ग्रामीणों को रोजगार उपलब्ध कराने पर जोर देने की बात ग्रामीण विकास विभाग के सचिव मनीष रंजन ने कही। सोमवार को सभी जिलों के डीडीसी एवं सभी बीडीओ के साथ मनरेगा एवं प्रधानमंत्री आवास योजना की प्रगति की समीक्षा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से की। सचिव श्री रंजन ने मनरेगा योजना अंतर्गत मानव दिवस सृजन में बढ़ोतरी पर बधाई देते हुए मनरेगा कार्य का ससमय निष्पादन को लेकर टास्क सौंपा।
ओबीसी को 27 प्रतिशत आरक्षण की मांग, वित्त मंत्री। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष सह वित्त एवं खाद्य आपूर्ति मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने राज्य सरकार से मांग की है कि झारखंड में जल्द से जल्द ओबीसी को 27 प्रतिशत आरक्षण दिया जाए। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार ने तकनीकी संस्थानों में ओबीसी को 27 प्रतिशत आरक्षण दे दिया है। ऐसे में राज्य सरकार को बिना विलंब किए हुए पिछड़ों का आरक्षण 14 प्रतिशत से बढ़ाकर 27 प्रतिशत कर देना चाहिए। इंटर स्टेट बस के लिए दिशा निर्देश जारी। झारखंड से दूसरे राज्यों के लिए बस सेवा शुरू हो गई है। बसों के परिचालन को लेकर राज्य परिवहन विभाग की ओर से गाइडलाइन जारी की गई है। इसमें कोरोना के मद्देनजर कई एहतियात बरतने को कहा गया है। बसों में एसी चलाने पर रोक लगाई गई है। वहीं संक्रमण नहीं फैले और यात्रियों को कोई परेशानी न हो, इसके लिए बसों की खिड़कियों को यात्रा के दौरान खुला रखने को कहा गया है। वहीं बस संचालक पूर्व निर्धारित किराया ही यात्रियों से ले सकेंगे। धन्यवाद।